नमस्कार, F.I.B.C.M.S.E.M.S.T.R.1 कम्पनी लो, कम्पनी नो काईदो एक आपने, आर्टिकल ओफ असोसियेशन आंगे कम्पनी धारानी जोगवायो आर्टिकल ओफ असोसियेशन नो स्वरूप एमागाई के बाबतोन समामें श्थाई छे ए अने, टेबल ए विश्चर्चा करी, हवे आर्टिकल ओफ असोसियेशन नी असरो एना विश्चर्चा करी है के कम्पनी ना कया-कया पक्षकार ओपर आर्टिकल ओफ असोसियेशन नी के भी असर थाई शके छे अथा तो एनी साथ एक एवो सबन धरावेचे एना वीशेजर्चा करिया तो त्राण पक्षों ने ए असर करेचे कम्पनी ने अन्य कम्पनी ना सप्यों नंबर बे परस पर सप्यों नंबर त्राण त्राहिद पक्ष ने असर Memorandum of Association ने Article of Association बनने जाहर दस्तावेचे छे एटले के Memorandum of Association पण कोई पण व्यक्ति तपासी शके अन्य Article of Association पण कोई पण व्यक्ति तपासी शके छे जेना करने एने कम्पनी कई रीते काम करेचे एनू ख्यालावी चाए तो जे त्राहिद पक्षकारों चे जेने कम्पनी मां एपोते हिद धरावे चे अथवा तो कम्पनी साथे एने काम करवानू चे तो एने ए बाबत नू ख्याल आवी चे शे के कम्पनी ना अंतरिक वहिवटों मां के विरीते काम थाई चे शूं काम थाई चे? एटले के ए जाहर दस्तावेज छे हवे आर्टिकल ओफ असोसियेशन नी नूदणी ध्याबाद कम्पनी अने सप्यो एनू एक करार नू स्वरुपधारण थाई जाई चे कारण के ए जाहर दस्तावेज बनी जाई चे तो आ दस्तावेज बनी जाई छे एना करने एमनी वच्चे एक करार थाही जाई चे एमा जे बाबतों लखेली हसे ए बाबतने आधारेज कारियर कम्पनी मं थाशे इटले के आज ईटले पण पक्षकारो चे कम्पनी चे सप्यो चे त्राहित पक्षो चे आ बधाज पक्षकारो एना बंधन करता बने एटले के एमा जे पन बाबत लखेली हसे जे बाबत न समाविश्था यो हसे ए बाबत ने अधरे एने काम करवानू रहे शे तो आर्टिकल्स नी असरों ने आपने त्रण रिते दर्शावी शक्ये कम्पनी ने अने शब्यों ने केवी असर थाई चे परस पर सब्यों ने आंतरिक केवी असर थाई चे अने त्राहित पक्षों ने केवी असर थाई चे तो सौप्रथम तो कंपनीने औने सभ्यों ने असर, तो आर्टिकल्सनी नुफजणी थता कंपनीने औने तेना सभ्यों वचे जके असर थाई चे, तो ए बनने वच्चे कानूनी सबंध स्थापित थाई जाई छे, कारण के एनी जवापदारी छे, एमा दर्शावेली होई छे आर्टिकल अफ असोसियेशन मा, तो वे आ सब्यों छे, एने कंपनी तरफ नी जे जवापदारी छे, एकानूनी सबंध स्थापित थाई जाई छ हावे आ असर माथी न तो कम्पनी मुक्त थाई शके न तो एना सप्य मुक्त थाई शके बनने जवापदा इस्रीकारी अने कारिय करवू पडशे अने कम्पनी ना विकास माटेना कारिय करवाना रहशे तो कम्पनी ने वफ़ादार रहीने कम्पनी ए सप्यों ए अधिकारी ओये काम करवानू रहशे तो आर्टिकल्स नी आजे जुगवाईयो छे ए जुगवाईयो नू पालन करवा माटे ज़िटला पण कम्पनी ना सप्य justified पक्षकारो छे ए बद्धाच ए बंधन करता होई अत वाद दरेक सब्यों चे ए कम्तनी नी जोगवायोनू पालन करवा माटे बंधायला हशे अवे इमा जेपन कोई काम थता होई शेहर नी वेंचनी होई तो कई-कई कला-कला प्रकार ना शेहर छे तो अवे शेहर नी वेंचनी के विरीते थाई चे हपता कई रिते मांगवा मा आवे चे किटला समय ना हपता होई चे किटला हपता होई चे शेहर नी चपती मा काम के विरीते थाई चे शेहर फेर बदली उपर केम काम थाई चे जो शेहर उपर कोई विशेश हक आपवा मा आवतो होई तो कम्पनी ये आवधी जोगवायोनू पालन करता हुई त्यारे कई-कई कानुनी जे पद्धती चे ए पद्धती अथ्वाथ प्रक्रियाने आथारे आवधू काम करवू पड़ से ए बदी बापत दर्शावेली हशे एटले के आ बदी प्रक्रियाने आधरेज कम्पनी पोते काम करी शक्से एले के कम्पनी ना सभ्यों बंधायेला हशा आ प्रक्रियाने अनुसर्वा माटे बीजी वस्तु के सामी बाचु आर्टिकल्स नी झुगवायोनू पालन करवा कम्पनी पन बंधायेली हशे तो आर्टिकल्स नी जुगवा येनू पालन करवा कम्पनी बंधाली होई तो बनने बाचू कम्पनी ये पन पोतानू जवापतारी निभावानी चे अने सब्यों ये पन ने भावानी चे तो कम्पनी पन एना सभ्यों ना जेटला पन अधिकारों होई, ए अधिकारों छिनिवी ना शके, जेटला पन काईदा अनुसार कम्पनी ना सभ्यों ने जेपन कोई अधिकारों मलता होई, ए कम्पनी आपवा पड़े, तो ए अधिकार्थी विरूद जई शके ने, तो सब्यों पोताना जेपण कोई अधिकार होई शेर फेर बदली, पची हकना शेर मेड़ोवा सभामा हाचर्रेवानू, चर्चामा भागलेवानू मत आपवानू अधिकार, प्रोक्सी निम्मानू अधिकार आ पदा छे, एना सब्यों ने मरता अधिकार छे तो दरेक सप्या छे, ए पोताना अधिकार भोगवी सके छे पण, आटिकल अफ असोसियेशन नी मरियादा मा रहिने एटले के, आटिकल अफ असोसियेशन मा जे बाबत लखेली हसे एने आधारे एक काम करी शक्से तो जो आ सब्यों नो अधिकार कम्पनी द्वारा छीनवी शकाई नहीं, बदा जश सप्य छे, एपोताना आ अधिकार भोगवी शके छे मेडवी शके छे, अने जो एनो अधिकार छीनववामा आवे अच्छाद कोई सप्य साथे गेर वर्तनू करवामा आवे अने ए सब्याने कोई जो कारण वगर एना अधिकारो छीनवी लेवामा आवे तो ए सरकार के अदालत समक्ष अपिल करी शके छे तो आ वाद थाई आर्टिकल दी नोन धनी मा आर्टिकल अफ असोसियेशन एटले के एक कंपनी अने एना सप्यों वजे कानूनी सबंध स्थापी दे थाई जे अवे बीची बाबत छे परस पर सप्यों ने असर तो परस पर सप्यों ने केवी असर थाशे अवे सब्याच छे एक व्यक्ति होई एक थी वधू व्यक्ति होई व्यक्ति गत के सामुहिक आर्टिकल्स अफ असोसियेशन नी जोगवायों ने पालन करवा बंधायला होई छे एटले के सब्योपण एक विचाना अधिकार छिन्वी शकता नथी कम्पनी शकती नथी एम सब्योपण एक विचाना अधिकार शिन्वी शकता नथी कम्पनी नूँ कोई पण सप्य आर्टिकल्स असोसियेशन नी जोगवायों नू उलंगहन पण न करी शके कारण के कानून द्वारा एबाबत प्रस्था पित्था ये ली जे अने आर्टिकल्स असोसियेशन ने जाहे दस्तावेच छे ये जोगवायों नू उलंगहन करी शके नई अने जोग करे तो तेनी सामे कम्पनी ना अनिय सप्यों ने व्यक्तिगत के सामुहिक पगला लेवानो अथवा तो इमनी सामे अधालत मा के सरकार समक्ष नोंधी अने काम चलावानो अधिकार होई शके तो एक कम्पनी मा जोगवायों नू उलंगहन के व्यक्ति उपर येने प्रशन होई दोशी व्यक्ति होई एनी सामे कम्पनी कानूनी कार्यवाहि करी शके पड़ अन्यवधा सभ्योचे इनि पोते व्यक्तिगत रिते कोई सभ्योसा में कानूनी कार्यवाही न करीशके कम्पनी ए कानूनी कार्यवाही करीशक से तो आर्टिकल्स ने लईने सभ्योवच परसपर अंदरों अंदर कोई कानूनी सबंद स्थापित थतो न थी मात्र कम्पनी च एकानूनी करिवाही करिशक से कम्पनी नामे एदावो मांडवामा आउतो होई तो आ परसपर सभ्योने असर हती हवे चे त्राहित पक्षकारो त्राहित पक्षकारो अटले वा पक्षकारो के जे कम्पनी साथे सबंद धरावता होई जिनके कमपनी ना ग्रहको छे, देवादार, लेंडार, पची, अलग-अलग जे पक्षकार छे जनके ओडिटर छे, वकिल छे, सोलिसिटर छे तो आः बधा चे कमपनी साथे पोता न हीत धरावता व्यक्तियों हुई आः बधा व्यक्तियों त्रहित पक्षों के वासे तो आ ब़त 30 पक्षो छे, ए Article of असोसिएशन कमपनी विरुद 30 पक्ष ने कोई अधिकार आपनी जे आठीकल असोसिएशन बनावा मावता से, ए लो असríकार शे अंधिकार आपनी ने कोई अधिकार आपनी अधिकार आपनी जे एना सब्योने अधिकार आपे चे एटले के कम्पनी नो जे रोजिन्द वहीवट छे ए कई रीते चाले चे ए जोवानो त्राहित व्यक्तिने अधिकार नथी जेम के कम्पनी नी हिसाबीत अपास करवा माटे ओडिटर निम्वानी जोगवाई होई त्यारे कोई पन त्राहित व्यक्ति पोताने ज ओडिटर तरीके निम्वा के निम्वा एला हुए तो तिमने चालू राखवा दूर नहीं करवा न अधिकार धरावी शोके नहीं एटले कम्पनी पोतानी पासे चे बता अधिकारो राखे चे तो आर्टिकल्स कम्पनी औने त्राहित पक्षकार वच्चे कोई पन प्रकार नो सबंध स्थापित करती नथी आर्टिकल्स नी नूँधनी थाई त्यारे ते जाहेर दस्तावेज बने तो त्राहित व्यक्ति जे चे ए जे जाहर दस्तावेच बन्यों होई ए मात्रत पासी शके अने कम्पनी पन ए मानीले चे के कम्पनी साथे जयारे पन कोई त्राहित पक्षकार कोई पन रिते सबंध मा आवे चे अटले के कोई पन रिते कोंट्राक्ट करे चे अथवा तो व्यक्तिये आर्टिकल ओफ असोसियेशन नो अप्यास करेलो हशे अने एनी अंगे नी जान एने हशे तो कम्पनी ए जोगवायनू पालन करे छे के ते जानवा नीत्राहित पक्षकार नें जरूर ना थिकें के कम्पनी ना अंत्रिक वहीवट ने लगती बाबत थाई गणाई तो कम्पनी ओं मानी लेशे के कोई पडव्यक्ति ये आर्टिकल ओफ असोसियेशन नो अप्यास करिया बादच एमनी साथे व्योवहर्मा आवेला हशे तो आ बाबत थाई एक तो कम्पनी अने सभ्यों वचे असर तो जारे पन बनने बाजु जवाब दारी रेशे कम्पनी ने अधिकार छ्यूनवी शकता ना थी, आ मात्र कम्पनी द्वराच दावो मांडी शकाई अनिय व्यक्तियों छे ए पोते पस्नली आकोई पड़प्रकार नी वच्वतु करी शकती ना थी अने त्राहित पक्षकार ने असर मां तो त्राहित पक्षकार छे एने कोई कम्पनी कोई जप्रकारे कोई अधिकार आपती नथी तो आर्टिकल अफ असोसियेशन माझे बाबत लोन धायली हसे एक कोई पन्त राहित पक्षकारे कम्पनी साथे वहिवट करता पेला तपासेल हसे एवु मानी नेच कम्पनी पोते आगड़ू पर काम करे छे तो आर्टिकल अफ असोसियेशन नी एना जे पक्षकारो छे कम्पनी ना पक्षकारो एना उपर केवी-केवी असर थहली छे एना विशे आपड़े वात करी तो हवे कम्पनी छे ए पोते कैरी ते काम करे छे एना आंतरिक वहिवट नो सित्तांत एटले के दरेक व्यक्ति के जे कम्पनी मा जोडायली हसे तो ते व्यक्ति तेमानी जोगवायो थी माहितगार के ज़ाणकार हसे के जे पक्षकार कम्पनी साथे जोडायलो हसे एना थी माहितगार के ज़ाणकार हसे अने कंपनी नी आंतरिक कार्य वाही अंगे ए तापास करवा बंधन करता छे नहीं तो आ आंतरिक वहिवट नो सित्तांत अने आर्टिकल ओफ असोसियेशन मां जहरे पन फेरफार करवो होई तो कम्पनी कई प्रक्रियाने आधारे आर्टिकल ओफ असोसियेशन मां फेर फार करीश के एना विशनी आपड़े चर्चा करीशू अने तियार पाद आर्टिकल ओफ असोसियेशन अने मेमरिंडम ओफ असोसियेशन ए बनने नो तुलनात्मक अभियास वीशे चर्चा करीशों तेंक यू